क्या रोई शर्मा सर्फराज खान के रनाउट के उपर काफी जादा गुस्ता है क्योंकि सर्फराज खान एक बड़िया इनिंग खेल रहे थे और अचानक से वो रनाउट हो गए वो भी जड़े जाकी गलती के वज़े से अब ऐसे में सर्फराज खान जैसे रनाउट हुए तब रोई शर्मा ने अपनी कैप जमीन पर फेक दी और साफ साफ दिख रहा था कि रोई शर्मा इस रनाउट पर काफी जादा नाराज है क्योंकि उनको पता था कि अगर सर्फराज खान रनाउट नहीं होते तो वो दोसों भी मार सकते थे वैसे आपका इस रनाउट के उपर क्या कहना है मुझे कमेंट में जरूर बताना हुए